डाउनलोड करें लनोड ट्रेड एप जिसका लिंक आपको वीडियो की दिस्क्रिखन बॉक्स में मिल जाएगा जो की एक वर्चुल ट्रेडिंग एप है जहां पर आपको वर्चुल मनी दी जाती है प्रैक्टिस करने के लिए चाहे आप एक्विटी कैस फ्यूचर ऑप्शन जिसमें प्याप्टिट करें हैं जिसका नाम आपको यहां पर देखने को मिर रहा होगा अन्मोल इंडिया एक कॉल सप्लायर है जो की बहुत बड़ी इंपोर्टर है एशिया की और इंड़स्टी में सप्लाय करने में सबसे बड़ी कंपनी मानी जाती है और इसकी ग्रोथ तो देखते रह जाएंगे जादा टाइम नहीं हुआ है इसको लिस्ट हुए मार्केट में और यहां पर काफी अच्छा रिटन अभी तक दे चुकी है और आगी भी इसके ग्रोथ की चांसे काफी जादा हैं तो हम इस कंपनी के बारे में डीटेल में बात करने वाले हैं ता तो गाइज यहां पर हम आप कंपनी की थोड़ी सी डीटेल जान लेते हैं तो यहां पर मैं आपको बता दूँ कि 1998 में इस कंपनी की शुरूबात हुई थी पूरा नाम जान लें अनमोल इंडिया लिमिटेड जिसको शौड में AIL भी कहा जाता है और यहां पर इस बिजनस क बारे में बात करें इसके तो यह कंपनी जो है है इंगेज है wholesale trading and different varieties of coal में यानि कि यह coal में काफी बड़ी range के अंदर यहां पर trade किया करती है USA coal, Indonesia coal और domestic coal, petroleum coke और coke, cooking coke में अगर मैं यहां पर आपसे पूछूँ कि आपको coal के बारे में तो मालुम है बट यह petroleum coke क्या होता है यह आपको साइद ना मालु हो तो मैं आपको अच्छी तरह से बता दू कि यह एक pollution है जो कि एक factory से दूसरी factory में जब निकलता है जो pollution वो sulfur की जादा मातरा होने के बाद यहां पर solid हो जाता है और जो वो solid बनता है उसी को petroleum coke कहते हैं और यह coke जो है petroleum coke इसलिए कहा जाता है कि petroleum industry से ही related है यह और यह company जो है एक fastest growing and service oriented coal provider है Asia की और यहां पर हम second point पर आएं तो आप यहां पर लिखा हुआ देख सकते हैं कि इंडिया की leading coal supplier है अनमोल इंडिया जो की coal को import भी करती है और industry में इसको supply भी करती है और यहां पर मैंने आपको कई तरह के coke बताय थे कि यह petroleum coke भी supply करत हैं जो की different varieties and grades में जाने जाते हैं अलग-अलग तरह के होते हैं जो client की requirement होती है उसी के हिसाब से उनके industry में उसको supply किया जाता है यह stock जो है वो BSE NSE दोनों में ही आपको मिल जाएगा इस company की खास बात यह है कि यह पहले trader हुआ करते थे जो की माल को सिर्फ अपने लिए या चोटी मोटी trading के लिए use किया करते थे और फ़र धीरे धीरे यह bulk importer बन गए और बहुत जादा बलक में यह अलग-अलग देशों से coal और petroleum coke import करकर इंडिया की industry और विदेशों की industry में supply करने लगे और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अलग-अलग variety कि यहाँ पर coke supply किया कर करते हैं जिसमें आप types देख सकते हैं कि high GC भी coal supply किया करते हैं USA भी coal supply किया करते हैं और यहाँ पर Indonesia और सौधी से pet coke लिया करते हैं और USA से भी ये pet coke लिया करते हैं और बाकी इंडस्टी में फिर supply किया करते हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सौधी और USA दोनों ही तेल के बड़े भंडार रखते हैं और जो pet coke है वो petroleum coke है petroleum industry से related तो वहीं से इनको import करना पड़ता है company की branches की बात करें तो इनकी दो main branch है जो की सबसे main branch है वो गांधी धाम में है और दूसरी कपूर थला में है जिसमें आप यहाँ पर revenue देखेंगे branch wise तो 2090 से 20 के बीच में जो sales रही थी वो गांधी दहाम से इनकी 98% की sales देखी गई थी और कपूर थला से सिर्फ 2% की sales देखी गई है और यहाँ पर इसके major concerns की बात करें तो आप सभी जानते हैं market में काफी जदा volatile देखा जाता है यह market coal का हो चाहे petroleum की चीज़े हो तो यहाँ पर काफी जदा volatile रहता है क्योंकि यहाँ पर international coal prices भी कमबड होते रहते हैं laws में आए दिन changes भी होते रहते हैं और highly competitive भी है जिस वैसे यहाँ पर major concern भी है इस company का तो अब यहाँ पर हम पुरी detail जानने के बाद company की fundamentals पर आते हैं तो company का जो market cap है काफी छोटा है यानि कि यह काफी जदा अगर growth दिखाती है तो यह market capital 1000 करोड भी कुछ ही साल के अंदर आपको देखने को मिल सकता है जो की अभी 186 करोड का बना हुआ है stock के जो price है 164 के आसपास आपको trade करते हुए दिखाई दे रहे होंगे जो low है साल का 33.6 रुपीज का रहा था और जो इसने high बनाया था 238 रुपीज का बनाया था यह manipulate बिलकुल भी नहीं हुए है यहाँ पर ASM की list में यह stock नहीं है जो भी prices high हुए है वो इसकी sales और performance देख कर ही हुए है तो यहाँ पर इसके पास जो debt है 52.7 करोड का जो की normal debt होता ही है इसी कमपनियों उस पर और यहाँ पर profit जो है कमपनी का 9.89 करोड का रहा है जो cash flow है यहाँ पर थोड़ा minus 6 करोड के आसपास है जो की यहाँ पर कोई भी negative points दिखाई नहीं दे रहे है कमपनी का industry PE देखेंगे तो 34.2% का जो की काफी अच्छा माना जाता है कमपनी की growth के लिए काफी अच्छा PE अभी बना हुआ है क्योंकि stock का जो PE है वो भी अभी काफी ज़्यादा control में है 20 से कम में है यानि की stock के जो prices है अभी और ज़्यादा growth दिखा सकते है कमपनी की performance देखते हुए कमपनी के CAGR की बात करें तो 5 years में इसने काफी अच्छा growth दिखाया है 65.36% का कमपनी में continuously यहाँ पर profit तो report किये जा रहे है बट यहाँ पर यह कोई भी dividend payout नहीं करते है तो यहाँ पर आप dividend के लिए investment ना करें अगर आपको अच्छा return चाहिए है investment long term के लिए करना चाहते है तो यह company आपके लिए काफी अच्छी साबित हो सकती है कमपनी के share holding की बात करें तो यहाँ पर promoters और सिर्फ public यह दो लोग है जिनके पास holding रखी हुई है तो promoters की holding यहाँ देखेंगे तो March 2019 में यहाँ पर 54.8% की promoters के पास holding थी जो की यहाँ पर काफी जादा बढ़ गई थी प्रमोटर्स की holding March 2021 में चर्विस की report आई थी 59.69% की यहाँ पर इन्होंने अपनी holding बढ़ा कर ली थी और फिर यहाँ पर इन्होंने जून 2021 में 57.08 कर ली है और बाकी अब public के पास hold हो गया है तो यह अभी भी consolidated बनी हुई है कम्पनी के यहाँ पर all time performance की बात करें तो यह company जो है यहाँ पर 27 Feb 2019 में 32.90 रुपीज पर market में लिस्ट हुई थी और यहाँ पर prices जो है वो consolidated बने रहे और फिर एक हलकी गिरावट देखी गई जो की आधी stock हो गया था गरीबन तो यहाँ पर 16.65 तक low यह चला गया था फिर इसके बाद यहाँ से इसने growth दिखाना शुरू की और 238 के आसपास यह अपना high बना चुका है जो की अब हमें काफी ज़दा discount prices पर देखने को मिल रहा है 163.80 रुपीज पर जो की यहाँ पर देखेंगे तो intrinsic value जो है अभी data इतना जादा नहीं है इस company का बहुती छोटी company है capital काफी ज़दा कम है market cap जिस वएसे यहाँ पर intrinsic value नहीं निकाली जा सकती है insufficient data होने की वएसे return देने में FDC ज़दा काफी अच्छी company मानी जाती है return देने के लिए और यहाँ पर dividend में आपको बता चुका हूँ कि यह company dividend नहीं दिया करती है तो यहाँ पर investment long term के लिए बड़े return के लिए आप यहाँ पर कर सकते हैं entry point जो है काफी ज़दा attractive है ASN की list में नहीं है यानि कि इस stock के अंदर manipulation नहीं किया गया है यानि जबरदस्ती नहीं बड़ा गया है company की जो performance है उसके साथ ही ये stocks के prices growth दिखा रहे हैं तो यहाँ पर अब इसके results की बात करें तो काफी अच्छा यहाँ पर performance देखने को मिला है sales यहाँ पर देखेंग 2.99 करोड की रही थी जब यहाँ पर market में 2018 का time चल रहा था और यहाँ पर profit जो है 2.63 का रहा था जो की continuously यहाँ पर देखेंगे तो growth देखने को मिली है और यहाँ पर 2021 की बात करें तो काफी ज़दा jump देखने को मिला है revenue 25% बड़ा profit जो है over 80% बल गए काफी ज़दा यहाँ पर profit बड़े 9.87 करोड का यहाँ पर profit निकल कर आया sales काफी अच्छी रही है revenue काफी अच्छा generate किया है company ने company के बारे में आपने जो भी जानना था वो आपने यहाँ पर जान लिया है बहुत ही शांदार company देखने को मिल रही है यह investment के लिहाँ से काफी अच्छी लग रही है मुझे भी तो यहाँ जो कुछ भी मैंने आपके साथ share किया I hope आप सबको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो उसको like करें जाद सो लोग में share करें तो दोस्तों share market में investment करने के लिए आपके पास इक dimate account होना चाहिए जिसके लिए आपको वीडियो के description box में link मिल जाएंगे चाहे आप जरूधा आप stocks या LS blue जिसमें भी आप investment करना चाहें उसमें आप अपना dimate account open कर सकते हैं बहुत ही कम rate लिया करते हैं delivery एकदम free है और intraday ना के बराबर brokerage लिया करते हैं